कि विल्कम डू कॉक्टर सिंद्या एंड आइम यो होस्ट दादा बार्टेंडर फ्रेंड्स आज मेरे पास है ग्लेंफिडिक 18 एस सिंगल मॉल्ट स्कॉच विस्की यह जो ट्राइंगल स्वेजि यह इससे पता चल जाता है कि कि आप ईसका बात कर रहे हों मतलब बैंटे मैं देन और सात में बोलंगा कि कि आज जो प्रोड़क्ट मेरे पास है वो एलिट विस्की लवर्स के लिए वन अफ दा अल्टीमेट चॉइस है अगर आप कभी भी कोई भी बार में जाते है तो आपको ग्लेंफिडिक बिलकुल मिलेगा क्यों क्योंकि यह वाल्ड वाइट इतना पॉपुलर है कि इसको वन किसम का एक्सप्रेशन मिल जाएगा तो उन में से मैंने आज उनके लाया एटीन एस ओल्ड जो एक पहतरिन उसकी है और सबसे बड़ा बात और आक्रोस वर्ड तो बहुत फेमस ही है इंडिया में भी काफी फेमस है और इसके पीछे दो तिन रिजन है जो मैं आपके साथ आ इसकी क्राफ्टिंग का खुनर जुड़ा हुआ है इसके साथ नॉलेज जुड़ा हुआ है जब भी आप कोई ग्लेंफिडिक का प्रॉड़क खड़िते हो तब आप होल एक्सपेडियंस खड़िते हो नॉट उनलिया 18 यस 12 यस प्रॉड़क तो चलिए इस इंट्रेस्टिं बिलॉंग टू स्पेशाइड डफ टाउं जिया स्पेशाइड का जो हुइसकी है उसमें खास्यात है जैसे कि मैं आपको बहुत बार बोल चुका बहुत सरा वीडियो में कि ये उतना पीटी नहीं होता है पीटी स्मोग जो होता है वो आपको इस विसकी में नहीं मिलेगा जो मैं समझता हूं कि इंडिया में सक्सेस होने का एक बहुत बड़ा कारण है और इसके साथ सद मैं और एक चीज़ एड़ करूंगा कि इसका अवेविलिटी आप कोई भी सिटी में जाओ कहीं भी जाओ तो आपको ग्लेंफिडिक बिलकोल मिल जाएगा तो ये भी एक सक्स इसका राज है इंडिया में अब तो समझते कि टेक्निकली ग्लेंफिडिक 18 इतना पॉपलर कैसे हुआ सबसे आगे मैं बोलना चाहूंगा कि ग्लेंफिडिक 18 विस्की एक सिंगल मॉल्ट विस्की है मतलब दा विस्की वस डिस्टिल असिंगल डिस्टिलरी उसिंग आप इसके बाबुजित भी यह जो विस्की है यह यूनिक बनता है और इसी में एड होता है विस्की क्राफ्टिंग का खुनर बेस क्वालिटी मॉल्टिर बाली को सिलेक किया जाता है इस एमेजिंग विस्की को बनाने के लिए और रॉबिडियू रिवर का नैचरल स्प्रिंग वाटर को यूस किया जाता है ग्लिंफिडिक 18 सिंगल मॉल्ट का जो प्योरिती है उसको बरकरा रखने के लिए बट विस्की में ट्विस्ट तब आता है जब 31 डिस्टिंग्टिवली शेप स्वंग नेक कॉपर पॉट स्टिल में डिस्टिल करते है यह जो लंबे लंबे न प्रोडक्शन को देखवल करने के लिए रखा गया है और इसमें विस्की में क्या एड होता है क्या मिलता है अब क्या होता है यह जो डिफेंट काइंड ओफ नेक वाला जो पॉट स्टिल है यह यूनिक स्टाइल विस्की डेलिवर करता है हर एक विस्की अलग-अलग हो जा जाता है और last में उसको manage किया जाता है different different class को और आपको same style whisky offer किया जाता है तो इसलिएी different different copper pot steel different shape copper pot steel को इस्तेमाल करता है यह company विसकी में सबसे important है time जब तक whisky में time नहीं देंगे तो वह whisky proper whisky नहीं बनेगा तो इस fruity and robust expression को हासिल करने के लिए ग्लेंफीडिक को Spanish Oloroso सेडी बड्स में और American Bourbon कास्क में 18 years तक मैचूर किया जाता है और जब मैचूरेशन कंप्लेट होता है दोस कास्क अर दें नोचर्ड इन स्मॉल बैचेस फॉर फॉर्दर 3 मॉन्स फॉर रिमाक्रबल डीप, रीच एन कंप्लेक्स फिवर के लिए प्राइस है इस विस्की का 12,000 की करिब करिब जो लिखा है लिखा है की 11,300 जो मैं बोलूँगा की ये वेस्ट बेंगोल का प्राइस है तब तक मैं आपको विस्की पोर भी कर देता हूँ और मैं दो तिन चीज मैं आपके साथ शेयर करूंगा इस विस्की के बारे में जो मुझे बहुत खड़ाब लगा की ये जो विस्की है इसमें कलर को यूज किया गया है इतना expensive विस्की और इसमें अगर 150 A को यूज किया गया तो ये बहुत गलत है साथ में मैं बोनुगा कि ये चल्फील्टर भी है मतलब ये नैच्रल नहीं है इसमें इसमें filtration process को उस किया गया इसका जो original taste है fragrance है उसको शच हद तक reviews किया गया है वो जो chill filtration process की जरीए तो ये भी मुझे बहुत खराब लगा और एक चीज है कि इसका जो percentage of alcohol है वो भी बहुत कम है मतलब 40% alcohol 40% alcohol और इतने expensive whiskey आपको इस whiskey को at least 46 होना चाहिए था या at least 43 होना चाहिए था जो natural होता है बट उससे भी कम और हां यह जो है bottle यह 700 ml का एक bottle तो यहां पर 50 ml आपको और भी कम मिलने वाला है तो कुछ यह था जो मु चलिए नोस करते हैं और इससे के बारे में बताते हैं पहले तो मैं बलाओं बताओंगा कि इसका जो color है यह honey gold color है और जैसे कि मैं आपको बताया कि यह इसमें artificial और you know natural color को add किया गया है तो चलिए नोस करते हैं मैं एक बाद बोलूँगा कि यह ओवरपोर विस्की नहीं है मैं जैसे मैं अपना नोस की तरफ लाया तो मुझे ओवरपोर नहीं लगा क्योंकि यह 18 साल एज डेख विस्की है तो अफकोर्स कि आपको कभी भी ऐसा नहीं फिल देगा कि अग्रासी मौल्ट का कुछ नोट्स आड़ है कमक्लेक्स फूस्ट नोट्स अगर स्पेसिविकली बनूट मिलन का मुझे मिल रहे और डार्क स्वीट जैसे की अगर स्पेसिविकली बनूट तो मैं मोलूँगा कि टॉफी का कुछ हिंट मिल रहे और और बटर स्कॉच काफी कैरमल का नोट्स आ रहा है बिट अ वैनिला नोट्स मुझे मिल रहा है और मैं बोलूंगा टच अफ ओक फ्रेग्रेंस मुझे मिल रहा है तो चलिए अभी पैलेट में लेकर अपसे थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि बहुत वेल बॉड़िड विस्की है मैं बोलूंगा काफी देट तक यह अच्छा कासा आपका माउथ में एक वैक्स का कोटिंग कर रहा है साथ में बोलूंगा बिट सिट्रसी सिट्रसी नोट्स मिल रहा है एक मिनिट और एक बाल लेता हूँ सेडी का स्विटनेस जो है वो मुझे मिल रहा है थोड़ा सा स्पाइशिस का एहसास आ रहा है और मैं बोलूंगा हां कुछ स्पाइशिस का फीलिंग दे रहा है साथ मैं बोलूँगा कि काफी स्वीट है मतलब आप जब फर्स्ट सिप लेंगे तो आपको काफी स्वीट लगेगा पट स्लोली वो स्वीटनेस गायव हो जाएगा और स्पाइस जो है वो पीछे से आपको फील देना चलू करेगा तो काफी इंट्रस्टिंग एक विस्की है म आपको अच्छा कासा है कोटिंग देता है काफी लिंग बवाथ seasoning है बहुत काईम तक आपका फोट में स्पिस्टिक्स है काफी स्मूध हैं काफी सौफिस्टिकेडट है एंड लगजडरी विस्की है। और क्या कहना इस विस्की के बाड़े में तो बस आज के लिए इतना ही बहुत जल्द मिलेंगे एक नए कॉक्टेल ने मॉक्टेल ने इंटरिस्टिंग सब्जेक के साथ एक नए हुस्की के साथ तब तक के लिए बाई-बाई एंड टेक प्लीस द्रिंक रिस्पॉंसिबिली अंक नहीं बाई टो चेस्ट दू जैय हो